साथियों, देश के छोटे किसानों के बढ़ते हुए सामर्त को संगठित रूप देने में हमारे किसान उत्पात संगठनों, एप्पियों उसकी बड़ी भूमी का है। बहतर बार्गेनिंग यानि मोलभाव की शक्ति है। आप सब जानते हैं कि जब आप अकेले खेती करते हैं, तो क्या होता है? आप बीज से लेकर खाद तक सब खरीते तो फुटकर में हैं, लेकिन बेचते थोक में हैं। इससे लागत जादा बढ़ती हैं और मुनाफ़ा कम होता है। लेकिन एप्पियों के जरिये ये अब तस्विर बदल रही हैं। एप्पियों के माद्यम से अब खेती के लिए जरूरी चीजें किसान थोक में खरीते हैं और रिटेल में बेचते हैं। एप्पियों से जो दूसरी शक्ति किसानों को मिली हैं वो हैं बड़े स्तर पर व्यापार की। एप्पियों के रूप में किसान संगड़ित होकर काम करते हैं लिहाजा उनके लिए संभावनाएं भी बड़ी होती हैं। तीसरी ताकत है इनोवेशन की एक साथ कई किसान मिलते हैं तो उनके अनुभव भी साथ में जूड़ते हैं। जानकारी बढ़ती हैं। नए नए इनोवेशन के लिए रास्ता घुलता है। एप्पियों में चौती शक्ती है रिस्क मैनेजमेंट की। एक साथ मिलकर आप चुनोत्यों के बहतर आकलन भी कर सकते हैं। उससे निपटने के रास्ते भी बना सकते हैं। और पांच भी शक्ती हैं। बाजार के हिसाब से बदलने की क्षम था। बाजार और बाजार की डिमांड तो लगातार बदलती रहती है। लेकिन छोटे किसानों को या तो उसकी जानकारी नहीं मिलती या फिर वो बढ़लाव के लिए संसादन नहीं चुटाता पाता। कभी सारे लोग एक ही फसल वो देते हैं और बाद में पचाल चलता है कि उसकी डिमांड ही कम हो गई। लेकिन एपियों में आपने केवल बाजार के हिसाब से तयार रहते हैं बलकि खुद बाजार में नए उत्पात के लिए डिमांड पैदा करने की ताकत भी रखते हैं।